साप और सपेरों से प्रियंका का चूख समवाद नाग देवता जब खुश होंगे तो प्रियंका को मिलेगा आशिरवाद साप से खेल कर राहुल के लिए वोट की खोज राजनीती में हर दिन नया है ये नयापन नेताओं के लिए है और उस राजनीती का ही पहला और आखरी शिकार जनता के लिए भी नया है राजनीती समवाद के सहारे आगे बढ़ती है ये समवाद नेता और जनता के बीच होता है जब इनके बीच हुए समवाद आपस में मिल जाते हैं जब सोच मिल जाती है तो उससे जन प्रतिनिदी का निर्मान होता है लोग तंद्र में जन परतिनिदियों की अपनी ही एहमियत जनता की भी है जो सर्वपरी है आखिर उन्ही के मत से जन परतिनिदि बनते हैं उन्हीं के वोट से दिल ले जाने के लिए रास्ता तैयार होता है राजनीती में हर वोट का अपना पत अपनी धारा है कॉंग्रिस महासचीव प्रियंका गांधी शायद इसी बात से वाकिफ है इसलिए समवाद की धारा के लिए सपेरों के बीच आई है राजनीती को साथ लेका ताल मिला रही है उनके पीछे उनके विचारों की समर्तक जनता की गर्म जोशी में प्रियंका के समवाद की धारा वह रही है प्रियंका के लिए सब नया है यहां सपेरा अपनी बाते बता रहा है प्रियंका उनकी बातों को सुन रही है लेकिन दिल के अंदर छिपा बच्चा उन सापों के साथ खिलना चाहता है वो रह रहकर कोशिशे भी कर रही है कभी साप के बच्चे को उठा रही है पुछकार रही है, दुलार रही है हिम्मत दिखा रही है तो कभी सापों के बाश्चा से आख मिलाना चाहती है ये तस्वीरे सब के सामने है सब उन्हें एक टक निगाओं से देख रहे है सपेरा भी प्रेंगा की हिम्मत पर सन है तबी तो अन्होनी की हाट से सक पका कर प्रेंगा के हाटों से अपनी रोजी रोटी को जटक लेता है लेकिन वही सपेरा सियासत की शितरंच की विसाथ पर विशी चालों के बारे में बात करने के लिए बेकरार है वो बता रहा है आप आईएं आप साथ होंगी साथ देंगी तो क्या हो सकता है अपनी और अपने समुदाय की ताकत से वाकिव करा रहा है यही परजात अंतर की खुशूरती है जहां जनता ही जनादन होती है प्रेंका अपने भाई और मा के संसिद्धी चेतर अमीटी और राबरेली में आजकल यही सब कर रही है ताकि राहूल के पीछे पड़ी बीजेपी की इस मिर्थी को मात दे सके जनता से अपने समवाद के जरीए मतों का ऐसा हिमाले तयार करना चाहती है जिसकी चोटी से राहूल दिल्ली को असाने से देख सके कुछ अपनी कहें और कुछ औरो की बात सुन सके